हेलो दोस्तों, जय श्री राधे राधे। आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपको बताने जा रहे हैं अनिरूद्धाचार्य जी के बारे में। अनिरुद्धाचार्य जी को आज के समय में कौन नहीं जानता। स्वामी अनिरुद्ध महाराज जी के द्वारा कथाएं और प्रवचन लगभग हर एक हिंदू के घर में सुना जाता है। प्रसिद्ध कथावाचक अनिरुद्धाचार्य को किसी अज्ञात व्यक्ति ने बम से उड़ाने की धमकी दी थी। इस बात का खुलासा उन्होंने इंदौर में आयोजित कथा के दौरान किया था। बीते दिनों प्रसिद्ध कथावाचक अनिरुद्धाचार्य को बीते दिनों पत्र के जरिए बम से धमकी दी गई थी। इसे लेकर बागेश्वर धाम के संत धीरेन्द्र शास्त्री आग बबूला हो गए। विदिशा में आयोजित कथा के दौरान पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री ने कथावाचक अनिरुद्धाचार्य की मौजूदगी में कहा कि धमकी देने वाला गीदड़ है। पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री ने कहा कि आप वृंदावन धाम में भगवान श्री कृष्ण की सेवा कर रहे हैं। पंडित धीरेन्द्र शास्त्री ने कहा कि विरोधी बड़े ही आपके पीछे पड़े हों। उन्होंने कहा कि हमें मीडिया के माध्यम से जानकारी मिली थी, किसी ने आपको एक पत्र भेजा, आप यदि करोड़ों रुपए नहीं देंगे तो बम से उड़ा देंगे। हम महाराज जी से प्रार्थना करेंगे कि गीदड़ों की धमकियों से डरना नहीं, ये गीदड़ हैं महाराज जी, हमारे भी पीछे कई लोग रहते हैं। धीरेन्द्र शास्त्री ने कहा कभी सामने आना फिर बताएंगे। पंडित धीरेन्द्र शास्त्री ने कहा कि ऐसी चीज़ें तो चलती रहती हैं, आपके रक्षक जगन्नाथ जी हैं, बागेश्वर पीठ आपके साथ हैं, हम ऐसे लोगों की ठटरी बांध देंगे। बता दें कि प्रसिद्ध कथावाचक अनिरुद्धाचार्य को किसी अज्ञात व्यक्ति ने बम से उड़ाने की धमकी दी थी। इस बात का खुलासा स्वयं कथावाचक अनिरुद्धाचार्य ने इंदौर में आयोजित कथा के दौरान व्यासपीठ से दी थी। उन्होंने श्रद्धालुओं के समक्ष कहा कि उनकी सेवा करना किसी को अच्छा नहीं लग रहा है। उन्होंने कहा कि वो अपनी अंतिम सांस तक धर्म की सेवा करते रहेंगे, वो किसी की धमकी देने से रुकने वाले नहीं हैं। उन्होंने कहा कि सभी देशवासियों को संगठित होने की जरूरत है। बता दें कि बीते दिनों अनिरुद्धाचार्य इंदौर के कनवेश्वरी धाम में कथा कर रहे थे कि किसी दौरान अज्ञात व्यक्ति द्वारा पत्र के माध्यम से बम से उड़ाने की धमकी दी थी। इस धमकी को लेकर बागेश्वर के संत धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री ने कहा कि धमकी देने वाला गीदड़ है। दोस्तों, इसी तरह की जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। जय श्री राधे राधे।